हेलो डियर फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज की दुनिया में YouTube channel बनाना बहुत ज़रूरी है और हर एक किसी व्यक्ति को बनाना चाहिए अपना YouTube channel. और जो भी आपके मन में आए, जो भी आपको अच्छा लगे, जिस चीज़ की भी आपकी इच्छा है, वो YouTube पर लगातार शेयर कीजिए। YouTube आपको दाम बना कर देगा। बट इसी दौरान मुझे पता चला कि कुछ लोगों को वास्तव में ही ये नहीं पता कि YouTube पर वीडियो कैसे अपलोड करते हैं। और बिल्कुल नेचुरल सी बात है ये। जिनको आता है उनको लगता है कि बहुत आसान है और जिनको नहीं आता है उनको लगता है कि मुश्किल है। तो सीधी सी बात है, आने के बाद तो कोई भी चौड़ा हो जाता है, कहता है कि हमें आता है। बट हकीकत यही है कि जिसको नहीं पता जिस चीज़ के बारे में, उसको नहीं पता। बड़ी सिंपल सी बात है। तो चलिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि YouTube पर Video Upload kaise karte hain। तो आप देख रहे हैं मेरे स्क्रीन पर सामने गूगल खुला हुआ है, राइट। गूगल, जब भी हम कोई ब्राउज़र खोलते हैं, क्रोम ब्राउज़र खोलते हैं या कोई भी ब्राउज़र, तो एक सर्च इंजन आता है। ज़्यादातर गूगल आता है, कई बार बिंग भी आ जाता है, राइट। बट अगर नहीं आता है तो आप गूगल खोल दीजिए। गूगल इस तरीके से लिखिए और यहाँ पर गूगल लिखा हुआ आएगा सबसे ऊपर। इस गूगल को आप खोलेंगे तो इस तरह का कुछ लिखा हुआ आएगा। जब इस तरह का कुछ आ जाए तो सीधे हाथ पर आपको ऊपर जाना है, जहाँ पर आपका फ़ोटो, यहाँ पर आपका या तो फ़ोटो होगा या आपके नाम का पहला अक्षर लिख रहा होगा। सुनील है मेरा नाम तो एस लिखा होगा, बट मैंने फ़ोटो लगाया हुआ है तो फ़ोटो भी होगा, राइट। तो अगर यहाँ पर आपका फ़ोटो है या आपके नाम का पहला अक्षर है तो इसका मतलब है आपने ब्राउज़र में लॉगिन किया हुआ है। और अगर नहीं किया हुआ तो यहाँ पर फिर ऑप्शन आएगा Login Karein. जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर आप एक नई विंडो खोलते हैं और यहाँ पर लिखते हैं गूगल, राइट, तो अब देखिए, अब मेरा सीधे हाथ पर फ़ोटो नहीं आ रहा है। मैं गूगल भी खोलता हूँ तो अब सीधे हाथ पर फ़ोटो नहीं आ रहा है। अब लिखा आ रहा है कि साइन इन करें, यानी लॉगिन करें। तो लॉगिन करने के बाद का जो प्रोग्राम है वो कुछ ऐसा हो जाता है, फ़ोटो आ जाता है, हाई सुनील भी लिखा हुआ आ रहा है यहाँ पर, तो आपका भी ऐसे ही आएगा। उसके बाद ये आपकी फ़ोटो के बगल में नौ डॉट हैं, इन नौ डॉट्स के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो जब इन नौ बिंदियों के ऊपर आप जब आप क्लिक करेंगे तो इनमें एक ऑप्शन है यूट्यूब। या तो आप इस यूट्यूब पर क्लिक कर सकते हैं ब्राउज़र खुलने के बाद, या फिर डायरेक्ट, दोबारा से मैं बताता हूँ, या फिर डायरेक्ट गूगल खोलें, गूगल में आप डालें यूट्यूब तो भी आपका यूट्यूब खुल जाएगा। फिर इस यूट्यूब पर क्लिक करें। कैसे भी करके आप यूट्यूब खोल देते हैं, राइट, दोनों तरीकों में से, तो यूट्यूब सामने आपकी स्क्रीन पर खुलकर आ चुका है। जब यूट्यूब खुलकर आ चुका है तो यहाँ पर क्योंकि लॉगिन हम पहले ही कर चुके हैं ब्राउज़र के अंदर, जो यूट्यूब है वो गूगल का ही पार्ट है, जो जीमेल है वो भी गूगल का ही पार्ट है। तो ये पूरा परिवार है जिसमें जीमेल और गूगल, यूट्यूब, बहुत सारी चीज़ें हैं। दोबारा देख लेते हैं एक बार, ये भी थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा आपको। इसमें अकाउंट होता है आपका गूगल का, इसमें सर्च होता है गूगल का, गूगल का बिजनेस प्रोफाइल होता है, गूगल के मैप्स, गूगल का यूट्यूब, गूगल का प्ले स्टोर, गूगल के न्यूज़, गूगल का जीमेल, गूगल की मीट, गूगल की चैट, गूगल के कॉन्टैक्ट, गूगल की ड्राइव, गूगल के फ़ोटोज़, गूगल एड सेंटर, गूगल की शॉपिंग, बहुत सारे टूल्स यहाँ पर होते हैं और ये सभी हमारे एक गूगल अकाउंट के साथ अटैच होते हैं। YouTube भी उसी का हिस्सा है। तो आप यहाँ से भी YouTube खोल सकते हैं और आप डायरेक्ट ब्राउज़र में YouTube dot com भी लिख सकते हैं। कई तरीके हैं, डायरेक्ट वहाँ से YouTube पर क्लिक कर दीजिए या YouTube dot com लिख दीजिए, तो आपके सामने अब YouTube खुलकर आ चुका है। और ये जो खुल के आया है ये बहुत से लोग खोलते होंगे, राइट। कभी हमने उस तरीके से नहीं देखा होगा जो शायद आप अब देख रहे होंगे। तो जब ये खुल के आ गया है तो आपके यहाँ पर सीधे हाथ पर ऊपर देखिए, जहाँ मैंने फ़ोटो लॉगिन दिखाया था उसके पास एक घंटी बनी हुई है जिसके ऊपर लिखा हुआ है नाइन प्लस और घंटी के पहले वीडियो का निशान है जिस पर लिखा हुआ है प्लस। तो इस जब वीडियो के निशान पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर तीन ऑप्शन है मेरे पास, upload video, go live, create post. जब आप बिल्कुल शुरू में होते हैं, शुरुआत कर रहे होते हैं, तब पहला ऑप्शन आता है अपलोड वीडियो। गो लाइव का ऑप्शन आता है पर लाइव जा नहीं सकते आप, क्योंकि नए लोगों को अलाउ नहीं है। कुछ पुराने हो जाते हैं, जब आप हज़ार सब्सक्राइबर हो जाते हैं तब आप लाइव जा सकते हैं, या कई बार YouTube आपको जल्दी भी दे सकता है, बट मोस्टली हज़ार सब्सक्राइबर होने पर। क्रिएट पोस्ट का अधिकार भी कुछ दिनों बाद आता है या कई बार जल्दी भी आ जाता है, बट अपलोड वीडियो का ऑप्शन हमेशा होता है। आपको अपलोड वीडियो के ऑप्शन पर क्लिक करना है और जैसे ही अपलोड वीडियो के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसी स्क्रीन आपके सामने खुलकर आ जाएगी। ऐसी स्क्रीन आएगी तो सामने यहाँ पर या तो इस एरो पर क्लिक करेंगे या सेलेक्ट फाइल्स पर। जब भी आप क्लिक करेंगे तो ये आपका फोल्डर खुल के आ जाएगा। डॉक्यूमेंट्स, डेस्कटॉप, इसे एप्पल में फाइंडर कहते हैं, विंडोज़ में फोल्डर कहते हैं। तो यहाँ पर जहाँ भी आपकी वीडियो है वहाँ जाइए, उस वीडियो को सिलेक्ट कीजिए और यहाँ से ओपन, ओपन का बटन दबाइए, तो ये वीडियो YouTube में अपलोड होने लगेगी। जब ये वीडियो YouTube में अपलोड होने लगेगी तो यहाँ पर आप अपने वीडियो का टाइटल डाल सकते हैं, जैसे कि this is our test video. तो ये मेरी टेस्ट वीडियो है, बट आपका टाइटल कुछ और भी हो सकता है। जैसे मेरा इस वीडियो का टाइटल है best digital marketing course in India, join today, ये टाइटल है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में भी आपको जो पहला सेंटेंस होता है वो यही लिखना होता है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में कुछ और भी लिख सकते हैं आप। फिर उसके बाद आपको थंबनेल यहाँ लगाना होता है। थंबनेल आप कैनवा में बना सकते हैं, जैसे कि मैंने बहुत सारे थंबनेल यहाँ पर बनाए हुए हैं, राइट। तो ये जो है थंबनेल बना बनाकर मैंने अपने सिस्टम पर डाउनलोड कर लिए हैं। थंबनेल बनाने की आपकी अपनी इच्छा है, कैसी डिज़ाइन आप बनाएंगे।
तो अब वापस चलते हैं YouTube पर। थंबनेल हमने बना के रखा हुआ है और ये वीडियो मैं सिर्फ आपको सिखाने के लिए बता रहा हूँ। तो थंबनेल हमने यहाँ से सिलेक्ट कर लिया, बेस्ट डिजिटल मार्केटिंग कोर्स का, इसको भी ओपन कर दिया। तो ये थंबनेल यहाँ पर आ चुका है। उसके बाद प्लेलिस्ट चूज़ करनी है, कोई सी भी प्लेलिस्ट। शुरुआत जब आप करेंगे तो कोई प्लेलिस्ट नहीं होगी, तो न्यू प्लेलिस्ट पर क्लिक करके आप एक नई प्लेलिस्ट बना लीजिएगा, कोई भी नाम दे दीजिएगा उसको जो भी आपको ठीक लगे। एक लिस्ट है, लिस्ट का नाम कि इस लिस्ट के अंदर ये वीडियो जाएंगी। जैसे फ्रीडम लाइफस्टाइल कोच एक प्लेलिस्ट है, तो जो वीडियोज इस टॉपिक से रिलेटेड है वो इसमें जाती हैं, डिजिटल कोच से रिलेटेड उसमें जाती हैं। ये सारी एक लिस्ट बनी हुई है। तो आपने लिस्ट एक चूज़ कर लेनी है इस तरीके से। ये जो वीडियो है इन चीज़ों से रिलेटेड है, डन पे क्लिक कर देना है। नीचे आना है, नीचे आपको मिलेंगे टैग्स। टैग्स इन्हें कीवर्ड भी बोलते हैं, इसको आप हटा दीजिए। पुराने टैग्स अगर काम के हैं तो लगे रहने दीजिए, नहीं है तो डिलीट कर दीजिए। अब जो नई वीडियो है आज की, उसके हिसाब से टैग बनाने हैं। तो जो भी टाइटल में शब्द है, जो भी टाइटल में आपका सेंटेंस है, वर्ड्स हैं, वो आपके टैग्स में होने चाहिए। देखिए कैसे। Best digital marketing course, digital marketing course online, digital marketing course online in India, best digital marketing course in India, right, career building school, digital, digital marketing coach. जो भी आपका टाइटल है उसके अंदर जो भी वर्ड्स हैं वो सारे वर्ड्स एक एक दो दो बार यहाँ पर आ जाने चाहिए। जैसे join, join today, digital marketing course for beginners, right, learn digital marketing, उससे मिलते जुलते और भी वर्ड्स लिख सकते हैं आप, लर्न डिजिटल मार्केटिंग ऑनलाइन। तो अब आप देखेंगे जितने भी मेरे टाइटल में वर्ड्स हैं वो सारे वर्ड्स मेरे टैग में आ चुके हैं। और बस अब हम आगे चलेंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट में आपको ऐड सबटाइटल्स, सबटाइटल्स अगर हैं तो डाल दीजिए, नहीं है तो मत डालिए, बिल्कुल ज़्यादा ज़रूरी नहीं है आज के ज़माने में, और इनमें टाइम भी बहुत ज़्यादा जाता है और ज़्यादा ज़रूरी भी नहीं है। एंड स्क्रीन ऐड कर दीजिए। एंड स्क्रीन में सबसे आसान बेस्ट फॉर व्यूअर लिखा हुआ आता है, इसी को छोड़ दीजिए, सेव पर क्लिक कीजिए।
अगर मैं तेज़ जा रहा हूँ तो वीडियो को पॉज करके बैक करके दोबारा देख सकते हैं आप। उसके बाद आता है ऐड कार्ड्स। ऐड कार्ड्स में नए लोगों के लिए लिंक ऑप्शन नहीं होता है, पुराने लोगों के लिए वीडियो प्लेलिस्ट चैनल होता है। नए सॉरी पुराने लोगों के लिए लिंक ऑप्शन आ जाता है, नए लोगों के लिए लिंक ऑप्शन नहीं होता है। पुराने लोग वीडियो प्लेलिस्ट चैनल में से कार्ड लगा सकते हैं। तो मैं वीडियो का एक कार्ड लगा देता हूँ, कोई भी वीडियो को आप यहाँ पर कार्ड में लगा दीजिए। तो ये ऊपर आई बटन आ रहा है, ये देखिए काले एरिया में ऊपर एक आई बटन आ रहा है, इसको बोलते हैं आई बटन, इसी को हम बोलते हैं कार्ड। तो मैंने यहाँ पर एक वीडियो आई बटन में लगा दी है। कई बार आपने लोगों को कहते हुए सुना होगा आई बटन पर क्लिक करें और वो वाला वीडियो देखें, राइट। तो ये हमने कार्ड भी लगा दिया और सेव कर दिया। उसके बाद आगे जाएंगे नेक्स्ट, यहाँ पर ये कॉपीराइट चेक करेगा। अब क्योंकि हमारी वीडियो पूरी ओरिजिनल है तो कोई इशू नहीं है। अगर आपके वीडियो में कॉपीराइट या कोई इशू आता है तो आगे ना जाएं, चैनल पर स्ट्राइक आ जाएगा, चैनल पर वार्निंग आ जाएगी, चैनल दिक्कत में आ जाएगा। एक भी कॉपीराइट ना आए ऐसी कोशिश करें आप, ठीक है। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब आप अपनी वीडियो को प्राइवेट रखना चाहते हैं, अनलिस्टेड रखना चाहते हैं, पब्लिक रखना चाहते हैं। अगर आपकी वीडियो में सब कुछ ठीक है तो पब्लिक जाने दीजिए, अगर कोई प्रॉब्लम है तो प्राइवेट कर लीजिए। प्राइवेट मतलब कोई मेरी, मेरे काम की वीडियो है, मेरी इन्फॉर्मेशन की है, तो वो मैं डाल के प्राइवेट कर सकता हूँ। अनलिस्टेड वो वीडियो होती है जिसे हम कुछ लोगों के साथ शेयर करते हैं, सभी पब्लिक के साथ शेयर नहीं करते। और पब्लिक, YouTube पर वीडियो बनाने का मतलब ही होता है पब्लिक में जाना। जितनी ज़्यादा वीडियोज़ पब्लिक देखेगी उतने ज़्यादा आप पॉपुलर होंगे, उतने ज़्यादा ट्रैफिक आएगा, उतने ज़्यादा पैसे आएंगे, राइट। तो पब्लिक, पब्लिक करना है। अगर आपको तुरंत पब्लिश नहीं करनी है अपनी वीडियो तो शेड्यूल भी कर सकते हैं कि कल सुबह आठ बजे मेरी वीडियो जो है पब्लिश हो जाएगी अपने आप। बट ये वीडियो मैं पब्लिक कर रहा हूँ तुरंत, राइट। बट जो सही तरीका है, यहाँ पर दोबारा बता देता हूँ मैं, सही तरीका है हमेशा अपनी वीडियो को शेड्यूल करें एक फिक्स टाइम पर, जैसे कि कल सुबह आठ बजे ये वीडियो पब्लिश हो जाएगी, परसों सुबह एक और वीडियो पब्लिश हो जाएगी, उसके अगले दिन एक और वीडियो पब्लिश हो जाएगी। आज आप 10 वीडियो अगले 10 दिन के लिए भी शेड्यूल कर सकते हैं। शेड्यूल करना ही बेस्ट प्रैक्टिस होती है। जब सही समय पर शेड्यूल्ड टाइम पर आपकी लगातार वीडियो जाती हैं यूट्यूब चैनल पर तो आप सफल होते हैं, अदरवाइज टाइम पास हो जाता है। आप कहोगे बहुत वीडियोस बना दी, सफलता नहीं मिल रही, राइट। बट इस वीडियो में जो मैं आपको सिखा रहा हूँ YouTube पर Video Upload kaise karte hain, ये हमारा काम शेड्यूल करते ही कंप्लीट हो गया।
हमारी वीडियो YouTube पर जा चुकी है और ये कल सुबह पब्लिश हो जाएगी। अब आप यहाँ देख सकते हैं, लिखा हुआ आ रहा है कि यहाँ पर ये जो वीडियो है, ये जो हमने करी है दूसरे नंबर वाली best digital marketing course in India, schedule पे जाके देखेंगे तो 18 नवंबर सुबह 8 बजे ये वीडियो पब्लिश हो जाएगी, उससे पहले नहीं होगी। इस तरीके से आप अपनी वीडियोस को YouTube पर अपलोड करते हैं। जब आप मोबाइल से करते हैं तो वहाँ पर भी ऑप्शन आता है नीचे प्लस का बटन दबाकर, वहाँ से भी आप अपने वीडियोस को आप अपलोड कर सकते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको लाभदायक लगी होगी, मज़ा आया होगा सीखने में। कमेंट करके ज़रूर बताइए क्या नया सीखा, वीडियो कैसी लगी, बहुत अच्छी लगी तो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। राइट, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।